हेलो बच्चों, स्ट्रेट लाइन में एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और आपने सुना होगा, उसका नाम क्या है? Homogenization. Homogenization मतलब सबकी डिग्री बराबर करना। Homogenization मतलब सबकी डिग्री बराबर करना। अब Homogenization आखिर है क्या, मतलब इसमें है क्या? जैसे सपोज करो हमें एक कर्व दे रखा है, ये कोई कर्व दे रखा है, है ना, और एक हमें कोई लाइन दे रखी है। सपोज करिए ये कोई लाइन दे रखी है, ये कोई कर्व दे रखा है और ये कोई हमें लाइन दे रखी है कि this one is any curve and this one is a line, ये हमें कोई लाइन दे रखी है, ठीक बात। अब ये कर्व की इक्वेशन पता है और लाइन की इक्वेशन पता है। भाई मान लो कर्व की इक्वेशन हमारे पास क्या है, a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c बराबर zero. This is the what equation of curve, ये कर्व की इक्वेशन है। और लेट से लाइन की इक्वेशन हमें दे रखी है L x plus M y is equal to N, ये लाइन की इक्वेशन दे रखी है, ठीक है। अब इस लाइन से इस कर्व को होमोजेनाइज करना है। अब देखो ये जो कर्व की इक्वेशन है इसमें डिग्री टू है, डिग्री टू है, डिग्री टू है, इसकी डिग्री वन है, इसकी डिग्री वन है, इसकी डिग्री जीरो है, तो ये होमोजीनियस नहीं है। ये क्या है हमारे पास, होमोजीनियस नहीं है। तो होमोजीनियस बनाने के लिए हम इस लाइन से इसको होमोजेनाइज कर सकते हैं। क्या करना चाहिए, लाइन में एक्स वाई वाले एक तरफ, कांस्टेंट एक तरफ, कांस्टेंट से डिवाइड करो अपॉन एन और ये वन बना लिया। अब देखो इस वन की डिग्री वन है, भाई एक्स और वाई वन है इसकी डिग्री, ठीक है। अब जिस टर्म में जितनी डिग्री की कमी है उतने वन से मल्टीप्लाई कर दो, जिस वन में जितनी डिग्री की कमी है उस वन से उसे मल्टीप्लाई कर दो। मतलब जैसे a x square plus two h x y plus b y square, इन तीनों की डिग्री तो टू टू थी, इस तो इसमें करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसकी डिग्री कितनी थी, टू जी एक्स, एक डिग्री है तो एक डिग्री कम है तो एक वन से मल्टीप्लाई कर दिया, मतलब L x plus M y upon N, इससे मल्टीप्लाई कर दिया। इसी तरह टू एफ वाई, इसमें भी एक डिग्री कम है, L x plus M y upon N, एक वन से मल्टीप्लाई कर दिया। और सी में क्या है, सी दो डिग्री कम है तो L x plus M y upon N का होल स्क्वायर बराबर शून्य। तो ऐसा करने से क्या मिला, एक होमोजीनियस इक्वेशन मिल गई डिग्री टू की, होमोजीनियस इक्वेशन मिल गई डिग्री टू की। तो this is homogeneous equation of degree two. अब कोई पूछेगा सर आपने प्रोसेस तो बता दिया, इस प्रोसेस का काम क्या है, इस प्रोसेस से आखिर क्या हमें मिला, लड्डू मिला हमें, आप बताओ क्या मिला पहले इसे। अब इससे हमें मिला क्या, देखो ये homogeneous equation of degree two है, तो ये pair of line passing through origin है, pair of lines passing through origin.
passing through origin. ये मैंने आपको pair of line passing through origin में बताया था कि homogeneous equation of degree two represent a pair of line, मतलब ये दो लाइन की इक्वेशन है जो ओरिजिन से पास हो रही है। ठीक बात। अब देखो फिर आप कहोगे सर इस कर्व का और इसका क्या रोल है भाई? भाई जैसे ये लाइन थी, इस कर्व का और इस लाइन का क्या रोल है? अब देखो कर्व और लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मान लो ये पॉइंट है, एक्स वन वाई वन मान लेते हैं। ठीक, इस एक्स वन वाई वन के लिए कर्व भी जीरो है, लाइन भी जीरो है, मतलब एक्स वन वाई वन के लिए इस एक्सप्रेशन की वैल्यू वन होगी और इस कर्व की वैल्यू जीरो होगी। अब एक्स वन वाई वन क्या इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा? सोचो एक बार, एक्स वन वाई वन इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा नहीं करेगा? एक्स वन वाई वन रखेंगे ये सारे तो वन हो जाएँगे और बाकी बचेगा कर्व वो जीरो हो जाएगा। वापस सोचो ये वन हो जाएँगे है ना, और बाकी जो है कर्व वो जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये जो इक्वेशन है ये एक्स वन वाई वन को सेटिस्फाई करती है, एक्स वन वाई वन को सेटिस्फाई करती है तो एक्स वन वाई वन से पास होती है। तो ये ऐसी लाइन है जो ओरिजिन से पास हो रही है और एक्स वन वाई वन से पास हो रही है, जो एक्स वन वाई वन से पास हो रही है और ओरिजिन से पास हो रही है। इसी तरह दूसरे पॉइंट के लिए भी कहानी है। तो ये एक ऐसी पेयर ऑफ लाइन है जो इस कर्व के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को ओरिजिन से मिलाने वाले लाइन, इस कर्व और इस लाइन के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को ओरिजिन से मिलाने वाली पेयर ऑफ लाइन है। क्या समझे कि भाई होमोजेनाइजेशन से हमें ऐसी पेयर ऑफ लाइन मिलती हैं जो कर्व और लाइन के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को ओरिजिन से मिलाती हैं। ठीक बात। तो ये हमारे पास है बच्चों क्या, homogenization process. This is what homogenization process. ठीक बात। जैसे अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन से थोड़ा आपको आइडिया लगेगा कि भाई यहाँ पे किस तरह से होमोजेनाइजेशन से हमें चीज़ें मिलती हैं। ठीक है, जैसे सपोज करिए एक हमें लाइन दे रखी है three x plus four y is equal to five, ठीक है, और एक हमें कर्व दे रखा है two x square plus three y square is equal to five. Question लिखो, क्वेश्चन क्या है, find the equation of straight lines joining the origin, find the equation of straight lines joining the origin to the point of intersection of line and this curve. Find the equation of straight lines, find The equation of pair of lines, pair of lines joining origin with point of intersection of line and curve, line and curve. मतलब साफ साफ क्वेश्चन दिया है Homogenization का। अब देखो यार, यहाँ पे डिग्री टू है, यहाँ पे डिग्री टू है, two x square three y square सबकी डिग्री टू है। किसकी डिग्री नहीं है टू, इसकी डिग्री नहीं है टू। तो इसमें हम वन बनाएंगे। वन बनाने के लिए क्या है, three x plus four y upon five, ये वन बन गया जी। इसके स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया, three x plus four y का होल स्क्वायर अपॉन फाइव का होल स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ये बचा फाइव, ये इधर गया ten x square plus fifteen y square, ये कितना होगा अपने पास nine x square plus sixteen y square plus twenty four x into y. तो ये हो गया एक्स स्क्वायर है ना, minus y square minus twenty four x into y बराबर शून्य। ये हमारे पास पेयर ऑफ लाइन की इक्वेशन आ गई। This is what pair of line equation. अब जैसे मैं पूछता कि ये जो लाइन है, ये जो कर्व है और ये जो लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ये ओरिजिन पे कितना एंगल सबटेंड कर रहा है। भाई मान लो ये कोई कर्व है, है ना, और ये कोई हमारे पास लाइन है, तो ये ओरिजिन पे कितना एंगल सबटेंड कर रहा है। मतलब देखो इन दोनों लाइन की इक्वेशन तो ये है, ठीक। अब देखो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर कितना है one, coefficient of y square कितना है माइनस वन, उन दोनों का एडिशन कितना हो गया जी जीरो, ए प्लस बी कितना हो गया जीरो, तो कितना एंगल सबटेंड कर रहा है नाइन्टी डिग्री। भाई ए प्लस बी जीरो है तो ये कितना एंगल सबटेंड करेगा पाई बाय टू या नाइन्टी डिग्री। तो है तो वैसे छोटा सा कॉन्सेप्ट, लेकिन कई बार काम आ जाता है क्वेश्चंस में हमारे। तो ये था बच्चों स्ट्रेट लाइन में Homogenization प्रोसेस और Homogenization क्वेश्चन प्रोसेस से रिलेटेड क्वेश्चन। इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कभी कभार काम आ सकता है। तो यार इसी के साथ मैंने आपको pair of line, pair of general, general pair of line और Homogenization प्रोसेस बताया। तो ये हमारा जो सारी थ्योरी जो थी स्ट्रेट लाइन की, वो मैं आप लोगों को दे चुका हूँ। आपको ये समझ में आया है तो आप फटाफट वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और जो कर सकते हो करो। Thank you very much.